Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr.priyankayadav और आज हम बात करने वाले हैं urine pregnancy test के बारे में। ज़्यादातर लोग ये दिक्कत वहाँ पे आती है कि उसको पता नहीं रहता है कि टेस्ट कब करना है और यहीं पे गलती हो जाती है। कभी-कभी वहाँ पे बहुत ही लेट टेस्ट करते हैं तो अंदर बच्चा होता है, फिर उसकी pregnancy सपोर्ट की गोली चालू नहीं हो पाती है और वहाँ पे वेट करते करते पीरियड आ जाता है। यानी कि बोलते 10-12 दिन ऊपर गया था फिर पीरियड आ गया, मुझे सिम्टम भी थे लेकिन हमने चेक नहीं किया था। तो एक तो गलती ये है कि वहाँ पे कौन से टाइम पे चेक करना होता है वो पता नहीं चलता है। दूसरा कन्फ्यूज़न ये होता है कि यदि किट में थोड़ी सी हल्की लाइन आ जाती है फिर क्या करना है, तो वहाँ पर कभी हल्की लाइन आती है तो छोड़ देते कि हल्की लाइन आई है, अब कुछ दिनों बाद चेक करेंगे, 8 दिन बाद चेक करेंगे, या हल्की लाइन आई तो अपने डॉक्टर को वहाँ पे नहीं कंसल्ट करके घर पे ही वेट करते हैं और एंड में पीरियड आ जाता है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे और काफ़ी सारे लोगों को दिक्कत भी आ रही थी। तो आज हम आपके साथ ये डिस्कस करेंगे आपको टेस्ट कब करना चाहिए, कौन से साइकिल में कब टेस्ट करें, क्योंकि सबकी साइकिल 28-30 दिन की नहीं होती है। किसी की 24-25, किसी की 30, किसी की 35, किसी की 40-50, इरेगुलर पीरियड में कैसे करें। तो आपका पहला urine pregnancy test कब करना है वो इम्पोर्टेंट है, वो डिस्कस करेंगे। और यदि हल्की लाइन आती है तो क्या करना है वो डिस्कस करेंगे। यदि पॉजिटिव आता है तो तुरंत क्या करना है वो डिस्कस करेंगे। पॉजिटिव आने के बाद भी वेट करते घर पे तो वहाँ पे भी गलती कर देते हैं, तो वो भी आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं टेस्ट कब करें। देखो, यदि नॉर्मल साइकिल है, 28-30 दिन की साइकिल है आपकी, तो आपका जब 2 दिन पीरियड मिस होता है, 2 दिन ऊपर जाए तो तीसरे दिन मॉर्निंग में सबसे पहले यूरिन से urine pregnancy test आपको करना है। ये मेन बात है। कभी-कभी 10-12 बजे करते हैं, कभी इवनिंग में टेस्ट करते हैं। तो इनिशियली आपके यूरिन में बीटा एचसीजी का लेवल बहुत ही कम होगा, तो वो पहले यूरिन होता है वो सेचुरेटेड यूरिन होता है, तो वही यूज़ करना रहता है। कभी-कभी आप सुबह में टेस्ट करेंगे, हल्की लाइन आएगी या डार्क लाइन आएगी, लेकिन वही आपने सुबह में नहीं करके दोपहर में रात में किया, नेगेटिव आएगा, लेकिन अंदर बच्चा होता है। तो याद रखें, टेस्ट हर बार आप जब भी करेंगे सुबह के पहले यूरिन से करेंगे, और यदि नॉर्मल साइकिल है तो 2 दिन ऊपर जाए तब करेंगे। यदि शॉर्ट साइकिल है तो, यानी कि 25-26 दिन की साइकिल है तो सेम हर एक लेडी को पता रहता है मेरी एक्सपेक्टेड डेट ये है। जैसे 25 दिन की साइकिल होती है तो डेट से पहले ही पीरियड आ जाएगा, तो आपकी एक्सपेक्टेड डेट जो रहती है किस दिन मुझे पीरियड आ जाएगा, वो मिस हो उसके 2 दिन ऊपर जाए उसके तीसरे दिन आपको टेस्ट कर लेना है। सेम 35 में भी यदि 35 की साइकिल है तो 35 37 डेज हो गए, फिर ऊपर 2 दिन गए तब टेस्ट कर लो।
यदि इरेगुलर पीरियड है तो क्या करेंगे, दवाई लेने पे आता है तो उसमें पहले तो pregnancy के चांसेस थोड़े कम रहेंगे, तो आपको साइकिल ठीक करने की दवाई लेनी पड़ेगी। और यदि आपको दवाई ऑलरेडी चल रही है जिसमें आपकी साइकिल नॉर्मल हो तो वहाँ पर आप रिलेशन में रहते हैं तो पहला urine pregnancy test आप फोर्टी फोर्टी वन डे पे करेंगे, वहाँ पर आपकी पॉसिबिलिटी रहती है कि तब आपका पॉजिटिव आए। फिर साइकिल इरेगुलर हो और जैसी थर्टी डेज हो टेस्ट करने लगे, हर अल्टरनेट डे दो दिन पे टेस्ट किया, हर दो दिन पे टेस्ट कर लेकिन नेगेटिव आ रहा है, लेकिन नेगेटिव आएगा ना, पहले चेक करो कि कब वहाँ पे पॉसिबिलिटी है। तो यदि इरेगुलर साइकिल है तो फोर्टी फोर्टी फाइव डेज पे आसपास पहला टेस्ट आप करेंगे। तो ये बात हो गई कब टेस्ट करना है। अब दूसरा, यदि वहाँ पे हल्की लाइन आती है तो क्या करें? तो यदि अभी आपने दो दिन मिस हुआ टेस्ट के, हल्की लाइन आ रही है तो आगे आपका वहाँ पे दिक्कत है, जैसे आपने ट्रीटमेंट के बाद कंसीव किया है, ए एम एच हाई था, पी सी ओ डी था, ए एम एच लो था, सिस्ट की दिक्कत थी, यानी कि ट्रीटमेंट के बाद हार्मोनल इम्बेलेंस के बाद आपकी वहाँ पे pregnancy रुकी है, तो हल्की लाइन आती है तो आप वहाँ पे उसी दिन बीटा एच सी जी ब्लड टेस्ट से confirm करो, क्योंकि बीटा एच सी जी में जल्दी पता चल जाता है ब्लड टेस्ट से, तो उसमें confirm करो। यदि वो पॉजिटिव है तुरंत ही अपने गायनिक को मिलके pregnancy सपोर्ट की गोली चालू करा देनी है, ताकि बच्चे को बाहर से सपोर्ट मिल जाए। अंदरूनी हार्मोन खराब होंगे, पॉजिटिव आया, दवाई नहीं ली, रात तक पीरियड आ जाएगा, क्योंकि अंदर के हार्मोन ठीक नहीं है। तो बच्चे को ग्रो करने के लिए, उसको वहाँ पे टिके रहने के लिए बाहर से प्रोजेस्ट्रॉन चाहिए होगा, अंदरूनी प्रोजेस्ट्रॉन कम पड़ रहा है बच्चे को, तो वहाँ पे हल्की लाइन आती है, बीटा एच सी जी से confirm करके pregnancy सपोर्ट की गोली चालू करेंगे, बच्चा ठहर जाएगा, pregnancy नौ महीने तक आपकी टिक जाएगी। लेकिन यदि आपकी कोई दिक्कत नहीं है, आपने बिना दवाई के कंसीव कर लिया है और हल्की लाइन आती है तो आप एक दिन वेट कर सकते हैं, दूसरे दिन और वहाँ पे टेस्ट करो, उसमें डार्क हो जानी चाहिए, है ना। और फिर सेम यदि उसमें डार्क होती है तो कंफर्मेशन के लिए बीटा एच सी जी करके गायनिक से मिलना है। यदि अच्छी प्रॉपर दोनों डार्क लाइन आ जाती है तो बीटा एच सी जी की ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत गायनिक को मिल सकते हैं, pregnancy सपोर्ट की गोली चालू कर सकते हैं। तो दूसरा, काफ़ी बार लोग ये गलती करते, पॉजिटिव आता है, घर पे वेट करते, अभी दवाई की ज़रूरत नहीं है, या हस्बैंड घर पे नहीं है, या थोड़ा दूर जाना पड़ता है, हम सैटरडे संडे छुट्टी होगी तब जाएंगे, ऐसा करके वहाँ पे पीरियड आ जाता है। तो बाकी सब काम बाद में कीजिए, पॉजिटिव आया है उसी दिन या शाम में या फिर अगले दिन एटलीस्ट आप वहाँ पे गायनिक से मिल के pregnancy सपोर्ट की गोली चालू करो। अपना कन्वीनियंस वहाँ पे नहीं देखना है, रिपोर्ट के अनुसार अपनी pregnancy हेल्दी होनी चाहिए, बच्चे को कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो इस तरह से आप वहाँ पे करेंगे तो pregnancy रुकी हुई होगी, वो निकल नहीं जाएगी, आगे ग्रो करके हमारे हेल्दी pregnancy हो जाएगी। अब pregnancy रुकने में कोई दिक्कत आती है, चाहे ट्यूब में दिक्कत है, चाहे आपकी ओवरी में सिस्ट है, या अभी आपको सर्जरी आई यू आई वी बोल दिया गया है, हस्बैंड की रिपोर्ट में कुछ भी दिक्कत हो, pregnancy नहीं रुक रही है, और आपको आगे कुछ और एक स्टेप आगे लेने के लिए बोला तो उससे पहले आप हमारी appointment बुक करवा सकते हो। होम्योपैथिक मेडिसिन से कितनी इजीली, कितनी अच्छी से लोग कंसीव कर जाते, फीडबैक्स में आप देख सकते हैं। तो कुछ भी आगे करने से पहले आप होम्योपैथी ट्रीटमेंट चालू कीजिएगा, बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट है। यहाँ पे स्क्रीन पे नंबर दिया गया है, वहाँ पे उतना ही मैसेज करना है, मुझे आपकी appointment चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। यदि हॉस्पिटल विजिट करना चाहते हैं तो आप, हम आनंद में रहते हैं गुजरात में, आप हॉस्पिटल विजिट भी कर सकते हैं। तो वीडियो में कुछ भी समझ में ना हो और आपकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं, Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।